मैं वशालियादव, पिछ्टे दिनों मैं युग्रेन में फसी हुई थी, तो मैंने एक वीडियो बनाया था हैल्प के लिए, तो लोगों ने उसमें बहुत ट्रोल किया, उसको राजनीती से जोड दिया, तो मैं अभी ये वीडियो सिर्फ ये बताने के ये बनारी हूं, कि मै मैं सुरक्षित हूं, घर वापस आ चुकी हूं, और मुझ के जो भी आलोप लगाया जा जाए हैं, उसको मैं ख्लियर कर दूँगी जब हमारी आती अधिकारी में ले नोटिस भीजेंगे तो, और भारत सरकार का नारा है न, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, तो अगर ब कोई बात ही नहीं है, और हमारी गाउं की लोग मेरे काम से खुश हैं, उन्होंने हमारे किलाब आसकर कोई कारवाई नहीं करी, तो आप लोग कुछ पर बेवनिया दे आरूप ना रहे हैं, थैंक्यू किर deja रहे हैं, पcióकर का मेरे कोई टाव की पातारी लोग मेरा हैं, नहीं हवड़ाइ दी, अल थिए भातारी वोग मेरे दो मेरे के आप कर दो कि अपसे बाता है बिकास कंट सांडी में ग्राम पंचाय तेरा परसौली की परधान है बैसाली यादब यह पता चला है कि यूक्रेन में एम्वीबियस की सिच्छा प्राप्ट करने के लिए वहां पर गई हुई है जानकारी होने पर बिकास कंट के एडियो पंचाय से इसकी पूरी रिपोर्ट मांगी गई है और जैसे ही रिपोर्ट प्राप्त होती है उसी के अदाब पर पंचायत राज अदुनियम के सुसंगत्दाराओं में जो भी कारवाई होगी कारवाई की जाएगी किस मामले के जाच कराई जाए यह अनपस्तित हैं ग्राम पंचाय से अनपस्तित हैं और जो कोई ग्राम पंचायत के कारे होते हैं वह कारे जो किये गए हैं वो समद्ध में जा चोगी यह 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 में हमें 22 तारी को पता लगा कि बाद जगड़ा हो सकता है तो मैंने फोन किया उसने 24 तारी को अपनी फ्लाइट बुक करवाई लेकिन 24 वह जगड़ा हो गया साम अब तरह कोई आज़ेश नहीं हो देगा बच्चों को लाएंगे उसने वीडियो डाला उसके बाद में सरकार सक्री हुई हम यह नहीं करें वीडियो सक्री हुई सरकार सक्री हुई अगले दिन यह लोग बस से रोमानिया बार्डर पहुंचे पूरी रात यह लोग बार्डर पे ही बैठे रहें अगले दिन इनको रोमानिया प्रवेश मिला रोमानिया पहुंच गए उसके बाद इतना बेहंगतर तरीके सोसल मीडिया पर प्रशारित किया गया कि वो घर पे ही थी वो सपानेता की बेटी है इसलिए सरकार को बदनाम करने लिए यज्ज और ग्रप्टार किया, उसने कहा कि हमने पापा कहने बीज्जो डाला कि उसके बाद हमारे पत्तकार साथियों से हमारी बारता आई उन्हों का बेटी से दोसरा वीडियो मंगबा लीजिए मैंने फोन किया उसने दिवतरा वीडियो डाला कि मैं इस समय रोमानिया में हूँ भारत में जो भी चला है वो एक बिल्कुल फेक है गलत ने कोई सत्य नही होगी यहां बाउखलाई हुए हैं हम पूरे भारत उत्तर प्रद्यस बार नहीं कर लेकिन हर मारे हर दोई जिले में बाट्ता बिल्कुल साफ है यहां यहीं के बाट पर सबसे ज़्यादा बाउखलाई हुए हैं बेटी प्रधान है मैं मेरी उम्र जब 22 साल थी उन्हें से म मेरी मा की उम्र बहुत थी मैंने बेटी को लड़ाया पंचाय तेक्ट में सीधा उल्लेख है कि हर प्रधान को साल में दो बार जरूर यहां आती अपनी मीटिंग कर लेंगे इस हिसाब से ने चुनाव लड़ाया उसके जाने के बाद मतलब उसके जाने के पहले जो भी डाक मन्साजी में कोई दसकत नहीं है का हमने कोई कार नहीं कर वाया जिसमें प्रधान के दसकत होते हैं मल्रेगा में बही काम हुए है जब वो यहां थी उस समय काम हुए हैं और उसके बाद सरकार यह कहती ए बेइटी बचाओ बेटी पढ़ाओ क्या सरकार की मन्सा बेटियों पढ़ाने के नहीं है किया प्रदान पढ़ नहीं सकता है हमने जो भी किया सोच समझ किया है सरकार मतलब